बिहार में लगातार जो है कहीं ना कहीं पंद्रह दिनों से हीटवेव देखा जा रहा है। ऐसे में लगातार जो है तापमान में बढ़ोतरी हो रही है और कई जिलों में तो 45 डिग्री से लेकर 48 डिग्री तक तापमान पहुंच जा रहा है। ऐसे में लोग जो है काफ़ी गर्मी से परेशान हैं। तो वहीं आपको बता दें कि रविवार को कई जिलों में, Patna समेत कई जिलों में जो है बारिश भी हुई। हल्की फुल्की बारिश होने से जो है तापमान में गिरावट आई, लोगों ने राहत भरी सांसें ली है। वहीं आपको बता दें कि इस दौरान कई जिलों में तापमान 45 डिग्री से अधिक रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि रात में तापमान 34 डिग्री पहुंच गया है। वहीं रविवार को कुछ जिलों में बारिश होने से तापमान का गिरावट दर्ज किया गया। बांका और Patna, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, अरवल, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया, वैशाली, नालंदा, सारण और बारिश हुई। बारिश के बाद गर्मी से लोगों को राहत मिली। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के बिहार और झारखंड, पश्चिम बंगाल से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक टर्फ रेखा और साइक्लोन सर्किल का प्रभाव है। इस वजह से 19 जून को भागलपुर, पूर्णिया और Patna, गया, नालंदा, नवादा सहित 27 जिलों में बारिश होने के आसार दिख रहे हैं। वहीं जबकि 20 से 24 जून तक बिहार के सभी हिस्सों में बारिश हो होगी। वहीं उधर भागलपुर में पिछले 24 घंटे से न्यूनतम तापमान 2.6 डिग्री की वृद्धि वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं आपको बता दें कि अधिकतम तापमान 6 डिग्री के गिरावट दर्ज की गई है। वहीं आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक अरब सागर और बिपरजॉय तूफान के असर से लगभग समाप्त हो गया है। दो से तीन दिनों में दक्षिण पश्चिमी और मानसून पश्चिम बंगाल, झारखंड के पूरे क्षेत्रों में कवर करते हुए बिहार के आगे बढ़ेगा। इससे बिहार के सभी हिस्सों में मध्यम दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं आपको बता दें कि बक्सर, कैमूर, रोहतास, शिवरिया, हिटवे और Patna, भागलपुर सहित 20 जिलों में अधिक वज्रपात और ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं रविवार को 11 जिलों में सीवियर हीटवेव का असर रहा। वहीं औरंगाबाद में 45 डिग्री की तापमान रही। वहीं भागलपुर में भी करीबन अधिकतम तापमान रही और भोजपुर में तापमान 45.3 डिग्री दर्ज किया गया। वहीं लगातार जिस तरीके से हीटवेव का देखा जा रहा है और इससे लोग जो है काफ़ी परेशान हैं और ऐसे में ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। कभी भी Patna समेत कई जिलों में जो है बारिश हो सकते हैं और लोगों को बारिश होने के बाद जो है राहत भी मिल सकती है। तो ऐसे ऐसे में आपको बता दें कि मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है, ऑरेंज अलर्ट, और कभी भी वर्षा हो सकती है। अपने सहयोगी कैमरामैन दिवाकर के साथ बने रहे The HD News के लिए।